नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम GEOGRAPHY से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न लेकर आए हैं। यदि आप हॉस्टल वार्डन, पटवारी व व्यापम द्वारा आयोजित होने वाली विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और वीडियो का लिंक अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान अक्रिय गैस कौन सी है? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, क्रिप्टॉन, हीलियम, आर्गन, नियॉन। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान अक्रिय गैस आर्गन है। दूसरा प्रश्न है, वायुमंडल में सर्वाधिक कौन सी गैस मिलती है? ऑप्शन है नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा नाइट्रोजन, अठहत्तर परसेंट वायुमंडल में नाइट्रोजन उपस्थित है। अगला प्रश्न है, वायुमंडल का सर्वाधिक स्थायी तत्व है? नाइट्रोजन, जलवाष्प, ऑक्सीजन, इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब होगा जलवाष्प। लोयस पठार स्थित है भारत, जापान, रूस और चीन। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। लोयस पठार चीन में स्थित है। साथियों, यदि आप टेलीग्राम चलाते हैं तो हमारे channel Vinay study can two point zero को ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आने वाले हर एग्जाम के अपडेट आप तक पहुंचती रहे। अगला प्रश्न है, वायुमंडल के पृथ्वी के वायुमंडल का कितना प्रतिशत भाग उनतीस किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है? ऑप्शन देखिएगा, तीस परसेंट, पैंसठ परसेंट, अट्ठासी परसेंट और संतानवे परसेंट। इसका सही जवाब होगा संतानवे परसेंट। मेघ गर्जन वायुमंडल की किस परत में होती है? मेघ गर्जन मतलब बादल चमकती है, वो वायुमंडल की कौन सी परत होती है? ओजोन मंडल, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, इनमें से कोई नहीं। तो ये क्षोभ मंडल की परत होती है जहां मेघ गर्जन होता है। सूर्य की तीव्र किरणों द्वारा झुलसने से वायुमंडल की कौन सी गैस हमारी रक्षा करती है?
ऑप्शन देखें, आर्गन, ओजोन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन। तो ओजोन जो लेयर है वो हमें सूर्य की तीव्र विकिरणों से बचाती है, तो ऑप्शन बी सही होगा। शांत पेटी किस रेखा के दोनों ओर पाई जाती है? दोनों ओर पाई जाती है कर्क रेखा, मध्य रेखा, मकर रेखा, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा भूमध्य रेखा। निम्नलिखित में से किसे प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहा जाता है? ज्वालामुखी, ओजोन गैस, भूकंप, नदियाँ। सही जवाब होगा ज्वालामुखी। विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत को टोप्सी कहाँ स्थित है? कोटोप्सी कहाँ स्थित है? Bharat, Japan, Germany, Ecuador. सही जवाब होगा इक्वेडोर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन एक वलित पर्वत है? नीलगिरी, हिमालय, सतपुड़ा, इनमें से कोई नहीं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और पूछा भी गया है। सही जवाब होगा हिमालय। पठारी क्षेत्र में विश्व की कितनी प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है? चार प्रतिशत, छः प्रतिशत, नौ प्रतिशत, पचास प्रतिशत। सही जवाब होगा नौ प्रतिशत। साथियों, यदि आप इंस्टाग्राम चलाते होंगे तो आप हमारे इस आईडी में जाकर के हमें फॉलो कर सकते हैं। देखिए काफ़ी कम फॉलोअर है, आप भी फॉलो कीजिए और नए नए अपडेट पाइए। अगला प्रश्न है, भूकंप में धरातली तरंगे होती है। प्राथमिक तरंगे, गौण तरंगे, एल तरंगे, प्राथमिक और गौण तरंगे। सही जवाब होगा एल तरंगे। नवीनतम पर्वतमाला है अपलेशियन, सतपुड़ा, यूराल, रॉकीज। सही जवाब होगा यूराल। अगला प्रश्न है, हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नति से हुई है? देखिए ये प्रश्न जो है अभी हाल ही में संपरीक्षक में पूछा गया है। ऑप्शन देखेंगे, गोदावरी, टेथिस, शिवालिक, इनमें से कोई नहीं। तो हिमालय की उत्पत्ति टेथिस सागर से हुई है, ऑप्शन बी सही होगा। Thank you साथियों, वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो में अपना प्यार दीजिएगा लाइक करके और वीडियो के लिंक अपने दोस्तों तक शेयर करके। धन्यवाद।